प्यारे बच्चों, हिंदी व्याकरण में आज हम कुछ पुल्लिंग शब्दों की पहचान करना सीखेंगे और इसी तरह से कुछ स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान करना सीखेंगे। पुल्लिंग शब्दों की पहचान इस प्रकार की जाती है कि जो दिनों के नाम हैं, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार आदि, इस तरह से शनिवार तक जितने जो भी दिनों के नाम हैं, सात दिनों के नाम जो है हमारे पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं। महीनों के नाम चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, ये देसी महीनों के नाम हैं। इसी तरह से जो जनवरी है, फरवरी है, मार्च है, अप्रैल है, कोई भी महीने का नाम है बच्चों, वो सब क्या कहलाता है? पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं। इसी तरह अनाजों के नाम जैसे गेहूं, मक्का, चावल, चना, दाल, ये सब हमारे अनाज हैं। ये सब क्या कहलाएंगे? हमारे पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं। पर्वतों के नाम जैसे हिमालय, विंध्याचल, कोई भी पर्वत का नाम है पुल्लिंग होता है। वृक्षों के नाम, किसी भी वृक्ष का नाम है पुल्लिंग होता है। धातुओं के नाम सोना, पीतल, लोहा, ये सब क्या है? पुल्लिंग हैं। इसी तरह रत्नों के नाम हीरा, पन्ना, मोती, रतन होते हैं। शरीर के अंगों के नाम जैसे कान, सिर, हाथ, गला, पैर, दांत, मुंह, ये सब पुल्लिंग हैं। लेकिन कुछ शरीर के अंग हमारे स्त्रीलिंग भी होते हैं, जिन्हें आगे पढ़ेंगे। देशों के नाम भारत, पाकिस्तान, जापान, चीन, कोई भी देश का नाम है क्या होता है? पुल्लिंग होता है। ग्रहों के नाम जो हमारे आकाश में ग्रह, नक्षत्र, तारे हैं, जैसे सूर्य भी इसमें शामिल है, कोई भी ग्रह का नाम है, बुध, शुक्र, मंगल के अलावा सभी क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। कुछ ऐसे शब्द हैं बच्चों जो सदैव पुल्लिंग में प्रयोग होते हैं, जैसे कौआ, कछुआ, गरुड़, भालू, खटमल, तोता, पक्षी, बिच्छू, मच्छर, उल्लू, ये सभी हमेशा ही पुल्लिंग में प्रयोग किए जाते हैं। स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान करते हैं बच्चों अब कि स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान कैसे हो, कि जो तिथियों के नाम हैं, तिथि जो एकादशी, पूर्णिमा, अमावस्या, ये देसी तिथियां होती हैं, ये तिथियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं। इसी तरह भाषाओं के नाम हिंदी, मराठी, गुजराती आदि कोई भी भाषा का नाम है, संस्कृत, अंग्रेजी, सभी क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। लिपियों के नाम जैसे देवनागरी, गुरुमुखी, फारसी, रोमन, कोई भी लिपि का नाम है वो क्या है? स्त्रीलिंग है। नदियों के नाम जैसे गंगा, यमुना, सतलुज, कोई भी नदी का नाम है स्त्रीलिंग होता है। झीलों के नाम जैसे मानसरोवर झील है, डल झील है, कोई भी झील का नाम है वो स्त्रीलिंग होता है। गहनों के नाम चूड़ी, अंगूठी, माला, पायल, कोई भी गहने का नाम है स्त्रीलिंग है। नक्षत्रों के नाम जैसे अश्विन, रोहिणी, भरणी आदि नक्षत्र हैं, ये स्त्रीलिंग होते हैं। अब शरीर के अंगों के नाम, कुछ अंगों के नाम क्या थे हमारे पुल्लिंग, लेकिन कुछ शरीर के अंग हमारे स्त्रीलिंग हैं, जैसे नाक, आँख, जीभ, कलाई, पलकें, ये क्या है हमारे स्त्रीलिंग। तो इनको आप आज रिवाइज करना तो आपको इनकी समझ हो जाएगी। कुछ शब्द सदैव स्त्रीलिंग में होते हैं, जैसे मछली है, तितली है, कोयल है, इनको हम हमेशा ही स्त्रीलिंग में प्रयोग करते हैं, जैसे मैना, मक्खी, जूं, गिलहरी, चील, मकड़ी आदि। अब इनकी पहचान कैसे हो रही है बच्चों में स्त्रीलिंग शब्दों की, कि संज्ञा शब्दों के अंत में अगर ई आता है तो स्त्रीलिंग है, आवट आ जाए तो स्त्रीलिंग शब्द है, ई आ जाए, ता आ जाए, आई आ जाए, आहट आ जाए, ये सब क्या हमारे प्रत्यय होते हैं। पहले हम प्रत्यय के बारे में पढ़ चुके हैं कि प्रत्यय क्या होते हैं, जो शब्दांश के अंत में लगाए जाते हैं। तो अगर हम शब्दों के अंत में इस तरह के प्रत्यय देखते हैं तो वो शब्द क्या बन जाते हैं, स्त्रीलिंग बन जाते हैं। जैसे ई लगाने से टोपी, नाली, यानी शब्द के पीछे अगर ई आता है तो पहचान होगी हमें स्त्रीलिंग शब्द है। आवट आ जाए तो पता लग गया स्त्रीलिंग शब्द है। ई आ जाए तो पता लग गया स्त्रीलिंग शब्द है। ता आ जाए तो पता लग जाता है स्त्रीलिंग शब्द है। इसी तरह आई आ गया, आहट आ गया, तो इन प्रत्ययों से पहचान कर सकते हैं। इसके अलावा बच्चों कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो दोनों के लिए समान प्रयोग होते हैं, चाहे पुल्लिंग हो चाहे स्त्रीलिंग, दोनों के लिए एक जैसा प्रयोग होता है। ये पदनाम भी कहलाते हैं। पदनाम का मतलब है पद का नाम, यानी पोस्ट का नाम, जो किस पोस्ट के लिए अप्लाई होता है। जैसे प्रधानमंत्री की पोस्ट है एक, पद है एक, तो प्रधानमंत्री चाहे कोई पुरुष है चाहे कोई स्त्री, जैसे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी पहले, अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, तो कोई भी है प्रधानमंत्री, चाहे पुरुष है या स्त्री, प्रधानमंत्री शब्द हमेशा दोनों के लिए समान प्रयोग होता है। इसी तरह से डॉक्टर, मंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति, इंजीनियर, खिलाड़ी, नेता, ये ऐसे शब्द हैं जो दोनों के लिए समान प्रयोग होते हैं। इन्हें क्या कहा गया है, पदनाम भी कहा गया है। लेकिन कुछ शब्दों में बच्चों लिंग परिवर्तन किया जा सकता है। इसके बारे में नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे हम कि शब्दों में लिंग परिवर्तन किस तरह से किया जाता है। आज आप यहाँ तक रिवाइज करना, पुल्लिंग शब्दों की पहचान करना, स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान करना और जो हमारे पदनाम शब्द हैं उनको ध्यान रखना, रिवाइज करना। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।